अरे भाई लोग iPhone 16 लॉन्च हो गया है। आप लोग अभी इधर ही है? अरे दुबई में तो लाइन लगा हुआ है और इधर में फ्लिपकार्ट Big Billion Sale आ रहा है, जहाँ पे फिफ्टी थाउज़ेंड के नीचे iPhone 15 आ रहा है। तो आपको क्या खरीदना है iPhone 16 या iPhone 15? तो जानने के लिए देखिए वीडियो। तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Gadget Stories चैनल में, जहाँ पे मैं आज बात करूँगा iPhone 15 और iPhone 16 का कंपैरिजन के बारे में कि आपको कौन सा फोन खरीदना चाहिए इस मार्केट सिचुएशन पे। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो को। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं iPhone 15 और iPhone 16 के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में। दोनों का ही बैक में जो ग्लास मिलता है वो फ्रॉस्टेड मैट फिनिश का रहता है, जहां पे कॉर्नर में आपको राउंड एजेस मिल जाता है। दोनों का वेट भी आपका सेम है, जस्ट वन ग्राम का ही डिफरेंस है। इसके बाद अगर देखेंगे आपको साइड में, तो iPhone 16 में आपको एक एक्शन बटन मिलता है जो कि iPhone 15 Pro एंड अबव का सीरीज में मिलता है, लेकिन iPhone 15 में आपको यह एक्शन बटन नहीं मिलता है। और अगर बात करें दूसरी साइड में, आपको मिल जाता है एक डेडिकेटेड कैमरा का शटर बटन जो iPhone 16 में ही सिर्फ मिलेगा एंड उसका अपर सीरीज में मिलेगा, लेकिन iPhone 15 या उसका अपर सीरीज में ये सिस्टम नहीं है। अब बात कर लेते हैं अगर सामने में, तो सामने में वही आइलैंड टाइप का डिजाइन ऊपर में मिल जाता है और नीचे और ऊपर में आपको फ्रंट फायरिंग स्पीकर मिल जाएंगे, माइक्रोफोन मिल जाएंगे। दोनों का प्लेसमेंट भी सेम है। अगर कुछ डिफरेंस है तो इसका कैमरा का पोजीशन में iPhone 16 में आपको मिल जाता है एक vertical camera, two camera setup, और iPhone 15 में मिल जाता है आपको एक डायगोनल कैमरा सेटअप, जो ही इसको एक्चुअली फिजिकल ओवरव्यू में डिफरेंशिएट करता है। बाकी सब कुछ सेम है, look and feel, hand with hand feel करेंगे तो सेम है, वेट भी सेम है, तो ज्यादा कुछ डिफरेंस उसमें है नहीं, सिर्फ कुछ बटन्स का ही डिफरेंस है। तो अब बात कर लेते हैं iPhone 16 और iPhone 15 की चिपसेट एंड बैटरी के बारे में। iPhone 15 में आपको मिलता है A16 बायोनिक चिप, यहाँ पे आपको iPhone 16 में मिलता है A18 बायोनिक चिप, तो टू जनरेशन का आपको डिफरेंस मिलेगा। जहां पे A18 थोड़ा सा बैटरी एफिशिएंट होगा। जहां पे आप बात करेंगे iPhone 15 Pro and Pro Max में, तो आपको उधर A सेवनटीन का बायोनिक चिप मिलता है, जो कि एक जनरेशन आगे है A16 से। तो आपको अगर डेली यूज करना है तो उसमें ज्यादा कुछ फर्क आपको नजर नहीं आएगा, तो उसके हिसाब से आप देख सकते हैं कि iPhone 15 या iPhone 16 कौन सा आपको लेना है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं कैमरा मॉड्यूल के बारे में। तो iPhone 15 एंड 16 में जो कैमरा का सेटअप है वो लगभग सेम ही है। पीछे आपको मिल जाएगा 48 मेगापिक्सल एंड 12 मेगापिक्सल का दो कैमरा, और सामने आपको मिल जाएगा एक 12 मेगापिक्सल का कैमरा जो 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकता है। और पीछे जो कैमरा मिलता है दोनों में ही वो 4K 60 FPS पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। लेकिन अगर आप जानते हैं iPhone 16 के थोड़ा अपर मॉडल में, तो वहां पे आपको मिल जाएगा 4K 120 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग की सुविधा। और iPhone 16 में एक स्पेशल फीचर है जहाँ पे आपको मैक्रो मोड में भी आप वीडियो या फ़ोटो दोनों ही शूट कर पाएँगे। तो कोई अगर प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स है जो कि इस टाइप के काम करते हैं तो उनके लिए ए सिक्सटी iPhone 16 एक बहुत ही अच्छा फ़ोन हो सकता है। लेकिन नॉर्मल पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको उसमें देखना नहीं मिलेगा। और अभी बात कर लेते हैं इसका सॉफ्टवेयर इंटरफेस के बारे में। तो दोनों में ही आपको iPhone का जो iOS 18 का सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन iPhone 16 में आपको एप्पल इंटेलिजेंस का सपोर्ट मिलेगा, जो कि चैट जीपीटी के ऊपर बेस्ड है। और इसमें आपको सुविधा यह मिलेगा कि आप जैसे गूगल के फ़ोन में आप देखते हैं, कोई भी आपका फ़ोटो खींचने के बाद कोई भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट आपको डिलीट करना है फ़ोटो से तो आप आसानी से एआई के मदद से कर सकते हैं। सेम चीज़ आपको अभी iPhone 16 में मिल जाएगा। इसके अलावा आप कोई ईमेल लिख रहे हैं तो जो भी राइटिंग एड है मतलब आप कोई स्पेलिंग मिस्टेक कर रहे हैं, आपको कैसे लिखना है, कंटेंट क्या लिखना है, इसका सुविधा भी iPhone का 16 का जो एआई वर्जन आने वाला है वो आपको हेल्प करेगा। तो अक्टूबर के बाद से शायद ये अपडेट आ जाएगा। आईफोन आई iOS 18.1 में ये iPhone का जो इंटेलिजेंस है, एआई है, वो सपोर्ट करने लगेगा। तो यही सारा जो है डिफरेंस है iPhone 16 एंड 15 में। तो मेरे हिसाब से देखिए, अगर आपको एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर के हिसाब से आपको देखना है, या आप बहुत ज़्यादा फ़ोन का यूज़ करते हैं वीडियो एडिटिंग या डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा आपका यूज़ है, फ़ोन के ऊपर डिपेंडेंट है, तो आप iPhone 16 खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आप नॉर्मल यूज़र है जो daily day to day use में, स्कूल कॉलेज ऑफ़िस में आप नॉर्मल यूज़ करेंगे फ़ोन को, तो उसमें iPhone 15 एक बहुत ही अच्छा फ़ोन है, उसमें कोई दोहराई नहीं है। और Big Billion Day पे आपको अगर 50,000 के नीचे मिल जाता है ये फ़ोन या 50,000 में ही मिल जाता है, तो ये बहुत ही अच्छा एक डील हो सकता है। जहाँ पे iPhone 16 आपको मिलता है लगभग 80,000 के आसपास, तो 30,000 का डिफरेंस बहुत कम नहीं है भाई। तो आपको अगर पैसा बर्बाद नहीं करना है, आपको लगता है कि आपका 15 iPhone 15 से चल जाएगा, तो definitely go for it. iPhone 16 में पैसा मत लगाइए। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो डेफिनेटली शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ, उनको भी हेल्प कीजिएगा ये डिसीजन लेने में कि iPhone 16 या iPhone 15 कौन सा में जाना चाहिए उन लोगों को। वीडियो को जरूर से लाइक एंड शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। Thank you.